सल्मान खान की पेशी है 16 जन्वरी को इस केस पे आईए बताते हैं आपको खबर डीटेल में पर उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले नमस्ते दोस्तों मैं हुशुल का जवान और आप देख रहे हैं बूवी जड़ा दोस्तों मैं आपको यह बता दू कि भाईजान सल्मान खान कभी भी अब उन्होंने जो भी किया है उससे कभी भी मुक्रे नहीं है अब मैं आपको बता दूँ कि 16 जनवरी को हम सभी जानते है कि ब्लैक बग केस जो चल रहा है सलमान खान पर उसकी पेशी है और उसके लिए उनको अंदर भी किया गया था उनको गिरफतार भी हुए थे वो जेल में almost जाने ही वाले थे पर उनको फिर बेल मिल गई अब 16 जनवरी को उनकी पेशी है जैसे हम सभी जानते है कि हाल ही में सलमान खान ने ना सिर्फ हर चीज के लिए वो खड़े ही रहे है उन्होंने कभी भी जो भी चीज की है उससे वो बुक्रे नहीं है फिर उनके साथ हुआ एकसिडन क्यों ना हो या फिर कुछ भी जो हुआ ह है उसके लिए हमेशा सलमान खान डट कर खड़े रहे है और उन्होंने डट कर सामना किया है ऐसे ही मैं बता दू आपको की ब्लैक बप केस जो है जो सलमान खान पर अब भी चल रहा है उसकी पेशी है कोट में और कोट में पेशी है सलमान खान की 16 जनवरी को और 16 जनवरी को कोट सलमान खान फिर एक बार पेश होने वाले है कोट में और यह देखना है कि आखिरकार इस बार क्या ही होगा और कोट इस मुद्दे पर क्या देगी अपना जो भी उनका जो निशकर्श है वो क्या होगा कोट का यह देखना है पर आपकी क्या राय है इस पर ज़रूर तो आपको क्या लगता है सलमान खान के बारे में और इस के बारे में जरूर बताइए हमें in the comments below. We are waiting to hear you. This is Shulka Chawanan and you are watching Movies Atta.